पश्चिम बंगाल के कॉलकत्ता में ट्रेनी डॉक्टर के रेप मडर के खिलाफ छह जूनियर डॉक्टरों ने भूख हरताल शुरू कर दी है डॉक्टरों ने चार अक्टूबर को धर्मतला इलाके में डोरीना क्रॉसिंग पर धर्ना प्रदर्शन शुरू किया था उन्होंने अपनी मांगो को पूरा करने के लिए ममता सरकार को 24 घंटे का अल्टिमेटम दिया था राज्य सरकार को दी गई डेडलाइन शनिवार 5 अक्टूबर की रात साड़े आट बजे खतम हो गई थी इसके बाद पश्चिम बंगाल जूनियर डॉक्टर फ्रंड के छे प्रतिनी दियों ने आमरन अंशन शुरू कर दिया जूनियर डॉक्टर्स हेल्थ सेक्रेटी एनेस निगम को हटाने स्वास्त विभाग में ब्रष्टाचार के लिए जवाब धाई तैय करने समेथ अपनी नो मांगो पर अड़े हैं डॉक्टर ने बताया कि वे भूख हड़ताल की पारदरशीता बनाए रखने के लिए मंच पर CCTV लगाएंगे ताकि हर कोई देख सके कि वहाँ क्या हो रहा है बंगाल के जुनियर डॉक्टरों ने रेप मडर घटना के खिलाफ 10 अगस से 21 सितंबर तक 42 दिन तक हड़ताल की थी डॉक्टरों ने सरकार के सामने पांच मांगे रखी थी इन में से सरकार ने तीन मांगे माल ली थी सीम मम्ता ने दो अन्य मांगों और शर्टों पर विचार करने का आश्वसन दिया था इसके बाद डॉक्टरों ने हरताल खतम करती थी वे अस्पतालों में कामपल लोड गए थे 27 सितंबर को सागोर दत्ता हस्पिटल में तीन डॉक्टरों और तीन नर्सों से पिटाई का मामला सामने आया जिससे नाराज होकर डॉक्टरों ने एक अक्टूबर को फिर से हरताल शुरू करती थी चार अक्टूबर को जुनियर डाक्टरों ने हरताल वापस ले ली लेकिन धरना जारी रखा उन्होंने कहा कि हम काम पर लोट रहे हैं क्योंकि सरकारी अस्पतालों में बड़ी संख्या में मरीश परिशान हो रहे हैं हाला कि उन्होंने राज सरकार को 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया था करते हैं